Hello everyone, AMU MBA 2022 का काउंसलिंग शेड्यूल आ चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं काउंसलिंग कम एडमिशन शेड्यूल 2022-23 में जब आप जाएंगे उसके बाद यहाँ पे जाना होगा आपको faculty of management and research में। यहाँ पे आप देख सकते हैं MBA, MBA IB, MBA IBF और MBA hospital administration. तो जब आप इस पर क्लिक here पे करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारे कोर्सेज हैं जिनका काउंसलिंग शेड्यूल सेम है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं BBA है, bachelor of visual art, MBA है, master of visual art, BA Sunni slash Shia theology है और MA है, MA मास कम्युनिकेशन है, MSW है, MLib ISC है, MEd है, MA इकोनॉमिक्स एजुकेशन। जितने भी कोर्सेज यहाँ पे दिए हुए हैं सबका काउंसलिंग शेड्यूल सेम है। और यहाँ पे आप MCom भी देख सकते हैं, MCom भी है, MIRM, MHRM और BRIM, PG, PG DBF, MBA hospital administration और MBA, MBA IB, MBA IBF, MBA FM, MTTM, MBA agri business का भी काउंसलिंग शेड्यूल सेम है। तो स्टूडेंट अब काउंसलिंग कैसे करनी होगी इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो स्टूडेंट जो भी स्टूडेंट अभी तक चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर लें। तो सबसे पहले स्टूडेंट आपको 14 सितंबर से 16 सितंबर के बीच में रजिस्ट्रेशन, लॉगिन, डॉक्यूमेंट अपलोड और Choice Filling करनी होगी और सबमिशन और सबमिट करना होगा। तो स्टूडेंट अब यहाँ पे बात करते हैं रजिस्ट्रेशन और लॉगिन में क्या करना होगा, डॉक्यूमेंट में क्या अपलोड करना होगा। तो डॉक्यूमेंट में आपको एक फ़ोटो आपको अपलोड करनी होगी और आपको जो फोटो आपने फॉर्म पे अपलोड की थी कोशिश करें वही फोटो अपलोड करने की, फ़ोटो हो जाएगा। उसके बाद स्टूडेंट आपको सिग्नेचर अपलोड करना होगा और फोटो सिग्नेचर, फोटो सिग्नेचर के बाद आपको हाई स्कूल की मार्कशीट अपलोड करनी होगी। हाई स्कूल की मार्कशीट के बाद ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी होगी। और काउंसलिंग कहाँ से करना है इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। जब आप वेबसाइट पे जाएंगे, वेबसाइट पे जाने के बाद online counselling slash admission portal पे आपको जाना होगा। यहाँ पे जब आप जाएंगे उसके बाद आपको जाना होगा, यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन पे जाना होगा, साइन अप पे जाना होगा। साइन अप पे आप करेंगे, साइन अप पे करने के बाद आपको आपका रोल नंबर, एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ पूछेगा। डेट ऑफ बर्थ पूछने के बाद स्टूडेंट आपसे आपसे ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पूछेगा और वो वहाँ पे एक ओटीपी जाएगी मोबाइल नंबर पे और ईमेल आईडी पे। इस तरीके से आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद डॉक्यूमेंट अपलोड का ऑप्शन आएगा। डॉक्यूमेंट अपलोड का ऑप्शन किस तरीके से आएगा मैं आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके से इंटरफेस ओपन होकर के आ जाएगा आपके पास। जब आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे उसके बाद आप लॉगिन करेंगे तब डॉक्यूमेंट में आपको फोटो अपलोड करना होगा, सिग्नेचर अपलोड करना होगा, हाई स्कूल की मार्कशीट अपलोड करनी होगी, ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी होगी और ग्रेजुएशन की भी मार्कशीट आपको अपलोड करनी होगी। और आप, अगर आपके पास कोई कैटेगरी है तो आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट भी स्पेशल कैटेगरी में यूज़ करनी होगी। अगर आप सीए से हैं तो सीए से आपको आपके फादर या मदर की मार्कशीट या डिग्री अपलोड करनी होगी, साथ में प्रोफार्मा भी अपलोड करना होगा जो प्रोफार्मा वेबसाइट पे दिया हुआ है। और सीई के लिए आपको पता है, आप गाइड में जाकर के देख सकते हैं स्पेशल कैटेगरी के लिए क्या अपलोड करना, और बीसी कैटेगरी के लिए, एससी एसटी के लिए वो आप जानते होंगे, जो भी उस कैटेगरी से आते हैं उनको स्पेशल कैटेगरी में अपलोड करना होगा। अगर आपके पास स्पेशल कैटेगरी नहीं है तो आपको कुछ भी नहीं अपलोड करना है, फोटो अपलोड करना है, सिग्नेचर, हाई स्कूल की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट और ग्रेजुएशन की, और अदर्स और स्कूल छोड़ सकते हैं, क्योंकि अभी माइग्रेशन सर्टिफिकेट और ट्रांसफर सर्टिफिकेट मैंडेटरी नहीं होता है काउंसलिंग में। तो इस तरीके से आपका डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएगा। उसके बाद स्टूडेंट आपको Choice Filling कैसे करनी होगी इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो Choice Filling के लिए हम देखते हैं गाइड में। हाँ स्टूडेंट, Choice Filling में आपको क्या क्या चॉइस मिलेगा। देखो स्टूडेंट, आपको Choice Filling में अगर आपने हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन का करेंगे तो वो आपका हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन का अलग होगा, लेकिन अगर आप एमबीए का करते हैं तो एमबीए में आपको पहले नंबर पे आपको कैंपस पूछा जाएगा कि for example MBA main AMU campus चाहते हैं, फर्स्ट पे ये हो जाएगा। उसके बाद सेकंड पे Choice Filling क्या आती है, फॉर एग्जांपल आप AMU main campus MBA IB चाहते हैं तो आप सेकंड पे वो रख सकते हैं। थर्ड पे आप M M B A I B F रखना चाहते हैं मेन कैंपस, तो आप आई बी एफ रख सकते हैं। या फिर अगर आपको लगता है कि सिर्फ आपको एम बी ए चाहिए तो आप फर्स्ट पे मेन एम बी ए रख सकते हैं, यानी कि main A M U campus M B A रख सकते हैं, या फिर main M B A campus Malappuram रख सकते हैं, मेन मेन एम बी ए मल्लापुरम रख सकते हैं, या फिर मेन एम बी ए मुर्शिदाबाद रख सकते हैं, या फिर मेन एम बी ए किशनगंज रख सकते हैं। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप मेन एम बी ए ही सिर्फ चाहते हैं या फिर कैंपस चाहते हैं मेन। और लास्ट ईयर जो है कितना I think under hundred under hundred rank के अंदर जो लोग थे उनको main M B A M U campus मिल गया था, लेकिन इस बार कितने स्टूडेंट्स को मेन कैंपस और एम बी ए मिलता है वो देखना होगा। बट काउंसलिंग के बाद ही पता चलेगा कि इस बार कितने स्टूडेंट्स को क्या मिलता है, क्योंकि लास्ट ट्वेंटी ट्वेंटी में ट्वेंटी ट्वेंटी वन की अगर हम बात करें तो एक स्टूडेंट का सेलेक्टेड में वन ट्वेंटी सिक्स रैंक था और उसको मेन कैंपस मिला था AMU Aligarh, और, और उसको जो मिला था वो आई बी नहीं मिला था, आई बी एफ मिला था। उसका सेकंड पे चॉइस था main campus AMU Aligarh I B, but उसको आई बी नहीं मिला था, वन ट्वेंटी सिक्स सेलेक्टेड पे आई बी एफ मिला था। ठीक है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या चाहते हैं, उस तरीके से आप Choice Filling कर सकते हैं। आपके पास Choice Filling करने का ऑप्शन होगा। ठीक है, आप मेन एमबीए में आप देख सकते हैं इस तरीके से है। उसके बाद आई, उसके बाद आई बी है, master of business administration in internal business I B है, और उसके बाद I B F Islamic banking and finance, तीन कोर्स एमबीए के साथ में ही काउंसलिंग स्टार्ट होगा। ठीक है, एक, एक साथ आप कर सकते हैं तीनों का, एमबीए, एमबीए आईबी और एमबीए आईबीएफ। तो इस तरीके से आपका जो Choice Filling होगा वो हो जाएगा। और उसमें आप एक और काम कर सकते हैं, आपसे पूछा जाएगा कि do you want automatic upgradation, तो वहाँ पे आप यस कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपको हो सकता है थर्ड चॉइस मिली हो तो हो सकता है नेक्स्ट राउंड या फिर उसके नेक्स्ट राउंड में आप उसके ऊपर भी जा सकते हैं, लेकिन अगर आप स्टॉप अपग्रेडेशन कर देंगे तो फिर आप ऊपर नहीं जा सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो इस तरीके से उसके बाद जब पूरा आपका काउंसलिंग हो जाएगा तो वहाँ पे लास्ट में सबमिटेड लिख करके ज़रूर आ जाना चाहिए। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से ये इनका वेरीफाइड लिख करके आ गया है। ये एमटेक का काउंसलिंग मैंने किया था एक का, तो यहाँ पे आपका सबमिटेड लिख करके आ जाएगा जब आप काउंसलिंग कंप्लीट कर लेंगे तब। और उसके बाद काउंसलिंग करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो शेड्यूल है आपका वेरिफिकेशन का, वो 17 से 20 सितंबर के बीच में वेरिफिकेशन स्टार्ट हो जाएगा। और वेरिफिकेशन वन बाई वन होता है, ठीक है, एक साथ सबका वेरिफिकेशन नहीं होगा। हो सकता है आपके दोस्त का सेवनटीन को हो जाए और आपका ट्वेंटी को, ऐसा भी हो सकता है। तो आपको ट्वेंटी सितंबर तक लास्ट तक वेट करना होगा, लेकिन सेवनटीन से ट्वेंटी के बीच में आप लॉग इन करके चेक करते रहना। हो सकता है आपके डॉक्यूमेंट में कोई प्रॉब्लम आए तो रिजेक्टेड लिख करके आ सकता है, तो उसमें कोई भी परेशानी की बात नहीं है। रिजेक्टेड बहुत सारे स्टूडेंट का आ जाता है, आपको वो डॉक्यूमेंट दोबारा सबमिट कर देना होगा, या फिर किसी डॉक्यूमेंट में प्रॉब्लम होगी तो वो लिख करके वहाँ पे दे देंगे, लॉगिन में ही पता चल जाएगा। ठीक है, तो आप रीसबमिट कर सकते हैं। रीसबमिट डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन ट्वेंटी सेकेंड को हो जाएगा। उसके बाद ट्वेंटी थर्ड से ट्वेंटी फिफ्थ के बीच में preparation and display of form list, admission list one आ जाएगी। और उसके बाद आपको ट्वेंटी सिक्स से ट्वेंटी एट के बीच में आपको पेमेंट करना होगा, और जो भी स्टूडेंट पेमेंट करेंगे उन्हीं का काउंसलिंग में पार्टि उन्हीं को काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कराया जाएगा। उसके बाद अगर कोई पेमेंट नहीं करता है तो वो फिर काउंसलिंग से बाहर हो जाएगा, और अपग्रेडेशन विदाउट पेमेंट नहीं होता है। और किसी को लगता है कि उसको जो चाहिए था वो नहीं मिला और वो पेमेंट कर देगा, कोई बात नहीं है, बाद में वो एडमिशन कैंसिल करवा के वो रिफंड भी ले सकता है। एएमयू पूरा जितना भी अमाउंट होता है वो पूरा रिफंड कर देता है अगर आप एडमिशन कैंसिल करवाते हैं विद इन टाइम, वो टाइम दिया गया होगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपका प्रोसेस चलेगा वन बाई वन स्टूडेंट। और जो भी स्टूडेंट, यहाँ पे एक और पॉइंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, candidate admitted in any round of counselling after the payment of requisite fee shall be automatically upgraded to their to their submitted preferred course slash branch school centre wherever applicable, they need not to participate in any subsequent round of counselling. यानी कि किसी भी स्टूडेंट ने अगर पेमेंट कर दिया तो उसको फिर नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली उसका अपग्रेडेशन प्रोसेस चलेगा। तो इस तरीके से ये पूरा प्रोसेस चलेगा ट्वेंटी सिक्स अक्टूबर तक। और जिसको सीट नहीं अलॉट होती है उसको सेकेंड राउंड में क्या करना होगा इसके बारे में अभी कुछ नहीं लिखा हुआ है। तो सेकेंड राउंड का डेट जो है सेकेंड अक्टूबर से थर्ड अक्टूबर के बीच में, तो वहां पे हम आकर के देखेंगे, लॉगिन करके आप लोग भी चेक करिएगा कि वहां पे आपका सब कुछ सबमिटेड लिख करके आ रहा है कि नहीं आ रहा है, सब कुछ ओके है कि नहीं। अगर सबमिटेड नहीं लिख करके आ रहा होगा तो आप एक बार वहां पे एक्शन बटन पे जाकर के, प्रोसीड बटन पे जाकर के आप वहां पे सबमिट कर दीजिएगा। लेकिन आई थिंक हो सकता है सबमिटेड ही रहेगा, सबमिटेड ही रहेगा तो आपको कुछ नहीं करना होगा। ओके स्टूडेंट्स, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर लें। ठीक है स्टूडेंट, और आपको कौन सा कॉलेज मिलता है, एमयू कैंपस मिलता है, कितने रैंक पे, आप मुझे कमेंट करके बताएं अगर, ठीक है, जैसे ही आपको जब एडमिशन मिल जाएगा तब। Okay students, thank you.